Vimal presents Cyber Vaar, her screen crime scene, streaming free on Voot. Download the app now.
सोशल मीडिया पर रेलवे टिकटों में छूट को लेकर एक दस्तावेज शेयर किया जा रहा है। इसके आधार पर दो तरह के दावे किए गए हैं। कुछ लोगों ने कहा है कि रेलवे एक नई योजना लेकर आ रहा है, जिसमें अब कुल तिरपन श्रेणी के यात्रियों को टिकट किराए में छूट दी जाएगी। वहीं कुछ यूजर्स का कहना है कि आगामी एक जुलाई से सरकार वृद्ध यात्रियों को किराए में छूट देने वाली स्कीम को फिर से शुरू करने जा रही है। सुभाष जी, रेल यात्री परिषद नामक एक यूजर ने लिखा, रेल विभाग टिकटों पर छूट देने की सेवा एक जुलाई 2022 को फिर से शुरू करने जा रहा है। इसके तहत 60 वर्ष या इससे ऊपर की उम्र वाले पुरुषों को किराए में 40 फीसदी और अट्ठावन वर्ष या इससे ऊपर की उम्र वाली महिलाओं को 50 फीसदी की छूट मिलेगी। इसी तरह उदय एस शंकर नामक एक अन्य यूजर ने ट्वीट कर रेल किराए में छूट देने वाली योजना को फिर से शुरू करने के लिए रेल मंत्रालय, प्रधानमंत्री कार्यालय और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दिया है। इंडिया अहेड नामक एक न्यूज वेबसाइट ने इस संबंध में खबर भी प्रकाशित की है कि 1 जुलाई 2022 से अलग-अलग श्रेणी के लोगों को रेलवे टिकटों में छूट मिलने लगेगी। हालांकि कुछ यूजर्स ने इसकी सत्यता पर सवाल भी उठाया और रेल मंत्रालय से इस पर स्थिति स्पष्ट करने की मांग की है। सच क्या है? रेलवे की किराया राशि पर कुछ विशेष तरह के लोगों को छूट देने की योजना नई नहीं है। पिछले कई सालों से रेलवे कुल तिरपन श्रेणी के यात्रियों को पच्चीस फीसदी से लेकर सौ फीसदी तक की छूट देता है। इसके लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। जो भी यात्री इस योजना के तहत छूट प्राप्त करना चाहता है उसे संबंधित सर्टिफिकेट जमा कराना होता है, जिसके बाद रेलवे उनके टिकट राशि को कम कर देता है। यह रियायत केवल मूल किराए पर लागू होती है। इसके तहत विकलांग यात्रियों, मरीजों, cancer, heart, kidney, thalassemia, TB, AIDS इत्यादि वरिष्ठ नागरिकों, अवार्ड प्राप्त करने वालों, युद्ध में शहीद हुए जवान की पत्नी, कुछ विशेष श्रेणी के छात्रों और किसानों, कलाकारों तथा खिलाड़ियों, मेडिकल प्रोफेशनल्स एवं अन्य को ये लाभ दिया जाता है। हालांकि कोरोना महामारी के दौरान इस योजना पर रोक लगा दी गई थी। रेलवे ने 19 मार्च 2020 को एक आदेश जारी कर कहा कि विकलांग श्रेणी में चार और मरीजों तथा छात्रों की श्रेणी में 11 तरह के यात्रियों को छोड़कर बाकी सभी के लिए अगले आदेश तक इस योजना पर रोक लगाई जाती है। रेलवे की दलील थी कि चूंकि कोविड नाइनटीन प्रतिबंधों के चलते बहुत कम ट्रेनें चल रही हैं, इसलिए इस सेवा को जारी रखने से विभाग को काफी घाटा हो जाएगा। हालांकि कोरोना के मामले कम हो गए हैं, स्थिति पहले जैसी भयावह नहीं है और लगभग सभी ट्रेनें अब चलने लगी हैं, इसलिए यह मांग उठ रही है कि किराए में छूट की योजना को फिर से चालू किया जाना चाहिए।
तो क्या एक जुलाई से फिर शुरू होगी ये योजना? अभी तक तो नहीं। भारतीय रेल के जनसंपर्क अधिकारी और अतिरिक्त महानिदेशक राजीव जैन ने दी Lallantop को बताया कि फिलहाल ऐसा कोई निर्णय नहीं हुआ है जिसके तहत एक जुलाई से रेल टिकटों में छूट वाली व्यवस्था को फिर से लागू किया जाए। उन्होंने कहा, रेलवे टिकटों में छूट वाली स्कीम को एक जुलाई को फिर से शुरू करने वाली खबरें गलत हैं। इसके अलावा चार दिन पहले भी एक ट्विटर यूजर के सवाल पर विभाग ने कहा था कि सभी तिरपन श्रेणियों के यात्रियों को किराए में छूट देने की योजना अभी नहीं चल रही है। रेलवे सेवा ने कहा, फिलहाल दिव्यांगजनों की चार श्रेणियों, मरीजों और छात्रों की ग्यारह श्रेणियों को रियायत दी जा रही है। करीब एक महीने पहले ही रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा था कि वरिष्ठ नागरिकों को किराए में छूट नहीं दी जा सकती क्योंकि रेलवे पहले से ही रियायती दरों पर काम कर रहा है। उन्नीस मई 2022 को आईआईटी मद्रास में पत्रकारों से बातचीत के दौरान रेल मंत्री ने कहा था, हर सौ रुपए के खर्च पर रेलवे को यात्रियों से सिर्फ पैंतालीस रुपए की कमाई होती है। हमें रेलवे को परिवहन का एक स्थायी साधन बनाए रखने में योगदान देना होगा। हालांकि सीपीआई सांसद बिनॉय विश्वाम ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को पत्र लिखकर मांग की है कि वृद्ध यात्रियों को किराया छूट दिया जाना चाहिए और पुरानी योजना फिर से शुरू की जानी चाहिए। आपके लिए ये तमाम जानकारी लाए हैं हमारे साथी धीरज। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।